तो साथियों, jharkhand सरकार द्वारा मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत एक हज़ार रुपये मासिक जो दिए जाने वाली सहायता राशि है उसे ढाई हज़ार रुपये करने की जो तैयारी है वो कर ली गई है।
है और इसको लेकर कभी भी जो घोषणा है वो jharkhand सरकार द्वारा कर दिया जाएगा। तो साथियों, पूरी जानकारी निकल कर आई है हिंदुस्तान जो दैनिक न्यूज पत्रिका है साथियों jharkhand के अंदर, उसके द्वारा यहाँ पर जानकारी डिटेल लिखी गई है। बाकायदा सरकार के द्वारा भी इससे संबंधित जानकारी दी गई है। तो साथियों, कौन से माह से लाभार्थियों को पच्चीस सौ रुपये प्रति माह जो है मिलना शुरू होगा, आ, क्या लाभार्थियों को कुछ करने की आवश्यकता होगी, नए फॉर्म भरने होंगे या फिर जो पैसे उन्हें मिलते हैं उसी में ये पैसे बढ़ा दिए जाएंगे। साथियों, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोस हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आप सभी को मिल सके। तो साथियों, यहाँ पर ये जो जानकारी है वो jharkhand कांग्रेस के द्वारा जो है अपने ऑफिशियल जो फेसबुक पेज है साथियों उसके अंदर प्रकाशित की गई है। और ये जो साथियों जो न्यूज़ पत्रिका है साथियों वो हिंदुस्तान के द्वारा जो है आज के डेट में jharkhand के अंदर प्रकाशित की गई है। तो साथियों देख सकते हैं हेडिंग के अंदर क्या लिखे गए हैं कि मैया सम्मान राशि दिसंबर से पच्चीस सौ रुपये देने की तैयारी। तो साथियों ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, किसी भी राज्य में इतने ज़्यादा रुपए अभी लाभार्थियों को जो है पेंशन या फिर अन्य स्कीमों से जो है नहीं दिए जाते हैं प्रति माह। jharkhand में ये शुरुआत की जा रही है jharkhand सरकार के द्वारा, jharkhand Mukti Morcha और गठबंधन के सरकार के द्वारा, जिसमें बताया गया है कि मुख्य मुख्यमंत्री maiya samman yojana की जो राशि है वो दिसंबर से पच्चीस सौ रुपये करने की जो तैयारी है वो चल रही है और जिसको लेकर जो निर्णय है उस पर आज मुहर लगेगा। तो यहाँ पर डिटेल्स क्या लिखे गए हैं मैं आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं रांची हिंदुस्तान ब्यूरो की तरफ से ये जानकारी लिखी गई है और इस जो है जानकारी का क्रेडिट जो है रांची हिंदुस्तान ब्यूरो को ही जाता है। hemant soren एक बड़ा फैसला लेने जा रही है। jharkhand मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत महिलाओं को दी जाने वाली राशि पच्चीस सौ रुपये प्रति माह करने की तैयारी कर ली गई है। विभागीय सूत्रों के अनुसार चौथी किस्त एक हजार रुपये नवंबर में महापर्व छठ के मौके पर देने के बाद पांचवी किस्त दिसंबर से पच्चीस सौ रुपये दी जाएगी। इसका लाभ तिरपन लाख से अधिक महिलाओं को मिलेगा। यहाँ पर जानकारी कंफर्म कर दी गई है कि कितने लाभार्थियों को यह लाभ मिलेगा, कितने रुपए मिलेंगे और कब से ये पैसे मिलेंगे। चौथा इंस्टॉलमेंट आप सभी को जो है साथियों एक हज़ार रुपये की ही मिलेगी, लेकिन जो पांचवी इंस्टॉलमेंट आप सभी को दिसंबर माह के अंदर मिलने वाली है उसमें यह राशि पच्चीस सौ रुपये करने की बात कही जा रही है। उसके बाद लिखे गए हैं कि सम्मान राशि में ढाई गुना बढ़ोतरी का निर्णय मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में सोमवार को होने जा रही कैबिनेट की बैठक में लिया जा सकता है। ऐसा होने पर हर लाभुक को आ, को यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से लिखे गए हैं कि ऐसा होने पर हर लाभुक महिला को हर साल तीस हजार रुपये मैया सम्मान राशि मिलेगी। संभावना है कि कैबिनेट बैठक में इससे संबंधित महिला बाल विकास विभाग एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के प्रस्ताव पर मुहर लगा दी जाए। अब तक चार चरणों में निकाली गई मैया सम्मान यात्रा के दौरान महिलाओं का जोरदार जो है समर्थन मिला। यात्रा के दौरान महिलाओं की ओर से मैया सम्मान की जो राशि है उसे बढ़ाने की मांग भी होती रही। यात्रा की अगुवाई कर रही महिला बाल विकास विभाग बेबी देवी कई मंचों से maiya samman yojana की राशि की बढ़ोतरी की बात लगातार कहती आई है। मैया सम्मान यात्रा का पांचवा चरण जल्द शुरू होने जा रहा है। इधर सूचना की सूचना है कि jharkhand सरकार के मंत्री बेबी देवी मंत्री दीपिका पांडे सिंह और विधायक कल्पना सोरेन दक्षिणी छोटा नागपुर के विभिन्न जिलों में छः दिनों के दौरे पर रहेंगी, जहां पर पांचवें चरण जो है स्टार्ट होगा। और आज के डेट में ये जो है निर्णय jharkhand सरकार के द्वारा कैबिनेट बैठक के बाद ले लिया जाएगा। ऑफिशियल जो औपचारिक घोषणा है साथियों उसका इंतजार करना है, जैसे ही निर्णय लिए जाते हैं। बाकी पूरी तैयारी जो है jharkhand सरकार द्वारा कर ली गई है। लाभार्थियों को सालाना तीस हज़ार रुपये दिए जाने को लेकर प्रति माह पच्चीस सौ रुपये लाभार्थियों के खाते में दिसंबर माह से आने वाली है।
साथियों अगर
अगर निर्णय जैसे ही लिए जाते हैं सबसे पहले जानकारी आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट किया जाएगा। अगर आप सभी हमारे चैनल पर पहले से जुड़े हुए हैं तो वीडियो को जरूर लाइक करें।
और साथ।
साथियों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि जैसे ही कोई भी लेटेस्ट जानकारी jharkhand सरकार की योजना से संबंधित निकल कर आए सबसे पहले जानकारी आप सभी को मिल सके। धन्यवाद।